जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि भले चंगे होंगे, मजे में होंगे। दोस्तों, मेरा आज का ये उपाय आपको डंके की चोट पर पैसा दिलवाएगा। इतना पैसा आप कमाएंगे कि आपके नाम का डंका बजेगा। जी हाँ दोस्तों, हर व्यक्ति पैसा कमाने में लगा हुआ है, इस रेस में भाग रहा है। कई लोग इसमें बहुत ज़्यादा सफल हो जाते हैं और कई लोग पिछड़ जाते हैं। अब जो लोग सफल हो जाते हैं उनमें भी काफ़ी लोगों का ये कहना है, काफ़ी कमेंट्स में पढ़ता हूँ कि पैसा आता तो बहुत अधिक मात्रा में है लेकिन टिकता नहीं है, कहीं ना कहीं किसी न किसी कारण से पैसा चला जाता है। और कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनको पैसा कमाने में ही दिक्कत पड़ती है, चाहे वो किसी भी काम में लग जाए, चाहे कोई भी व्यापार कर लें, लेकिन उनका ना ही व्यापार सही ढंग से चलता है, ना ही ऐसे लोगों की कोई नौकरी ठीक ढंग से चल पाती है। बार बार नौकरी बदलनी पड़ती है, बार बार व्यापार बदलने पड़ते हैं, एक के बाद एक नुकसानी होती चली जाती है और दिन पर दिन कर्जा बढ़ता चला जाता है। तो आज मैं जो आपको उपाय बताऊंगा, इस उपाय से आप भरपूर मात्रा में पैसा भी कमा पाएंगे। आप जितनी मेहनत करेंगे उससे अधिक मात्रा में आप पैसा कमा भी पाएंगे। उस पैसे को जब आप घर पे लेकर के आएंगे तो उस पैसे में से बेफिजूली खर्च नहीं होगी। ये पैसा ऐसी जगह पर नहीं जाएगा कि जैसे मान लीजिए बीमारी में चला गया, कोर्ट कचहरी में चला गया, यानी कि आया दो पैर से और गया दस पैर से, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। आप जितना पैसा कमा कर लाएंगे वो पैसा आपके घर आने के बाद में बढ़ेगा। उपाय बताने से पहले दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से और तेज़ी से पहुंचेंगे और आप इन्हें मिस भी नहीं करेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों बताता हूँ वो उपाय कि जिसमें यदि आप मेहनत करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन उसके बदले आपको दाम कम मिलते हैं, पैसा कम मिलता है। और यदि मेहनत करने के बाद में आपको पैसा मिलता भी है तो घर में आने के बाद में वो पैसा टिकता नहीं है। तो मेरे इस उपाय के बाद यदि आपका काम काज सही ढंग से नहीं चलता है तो चलने लग जाएगा। नौकरी आप एक जगह टिक करके करने लग जाएंगे, आपको प्रमोशन और इंक्रीमेंट जल्दी जल्दी मिलने लग जाएंगे, आपका जो पैसा आएगा वो सही जगह पे लगेगा, जिससे आप और पैसा कमा पाएंगे। ठीक है, तो इसके लिए आपको क्या करना है कि जो सप्तपर्णी का पेड़ आता है इसकी आप जड़ ले लें। और इसकी विधि मैंने बताई है कि कभी भी कोई भी सजीव चीज़ जब आप लेकर के आते हैं तो एक दिन पहले जाकर के उससे प्रार्थना करें और आप क्यों ले जाना चाहते हैं ये कहें। इसके बाद जब दूसरे दिन आप जाते हैं तो वहाँ पर कोई चीज़ रख दें, कुछ पैसे रख दें, कुछ अनाज रख दें, कोई भी चीज़ रख दें, रीते हाथ न जाएं और उसे वैसे ही लेकर के न आ जाएं। फिर उसको लेकर के आएँ, लाने के बाद में उसको घर में स्वच्छता से धोएं और उसके बाद में आप उसका इस्तेमाल करें। ठीक है, तो आप सप्तपर्णी की जड़ ले आएँ, थोड़ा सा टुकड़ा लेकर के आ जाएं घर में। और इसके बाद में आप क्या करें, ठीक है, मैं बता देता हूँ कि ये आप कभी भी ला सकते हैं, इसके लिए कोई दिन का बाध्य नहीं है, लेकिन लाना है सूर्योदय से सूर्यास्त के मध्य में आपको लेकर के आना है। कोई अच्छा नक्षत्र है, शुभ नक्षत्र है, गुरु पुष्य नक्षत्र है, ऐसा कोई है, कोई अच्छा वार है, दिन है, तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन यदि आप ऐसे भी लाना चाहें तो किसी भी दिन आप इसे ला सकते हैं। तो इसका एक टुकड़ा आप ले आएँ, घर लाने के बाद आप इसको अच्छे से धो लें। इसके बाद इसमें आप चंदन का लेप लगा दें। फिर इसको आप किसी पात्र में रख दें और इसके ऊपर लाल कपड़ा बिछा दें और इसके ऊपर आप कुछ पैसे रख दें, कुछ सिक्के रख दें, कुछ नोटें रख दें, इस तरह से कुछ पैसे आप इसके ऊपर रख दें। इसको आपको किसी पात्र में रखना है। चंदन के लेप लगाने के बाद में उसके ऊपर आपको लाल कपड़ा बिछा देना है और उसके ऊपर आपको पैसा रखना है। अब ये पूरे पात्र को जहाँ कहीं भी आप पैसा रखते हैं वहाँ पर रख दें और नित्य सवेरे आप इसमें दो अगरबत्ती दिखा दिया करें। आप देखेंगे कि आपके घर में जितना भी पैसा आएगा उसमें दिन दुगना रात चौगुना बढ़ेगा वो पैसा। दूसरा, आपके कामकाज बहुत अच्छे से चलने लग जाएंगे। आपनी, आपकी जो नौकरी है उसमें आपको प्रमोशन और इंक्रीमेंट अच्छे अच्छे मिलने लग जाएंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।